हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे। आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। गाइस, आपने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, जिसकी मदद से मैं अपने चैनल को मोनेटाइज कर पाया हूं। उसके लिए मैं आपको दिल से thank you कहना चाहता हूं। इसी खुशी में मैं लाया हूं आपके लिए 400 मीटर running track की वीडियो। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपका इस वीडियो के बारे में कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई अवश्य दूंगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम सेंटर में दो लाइंस खींच लेंगे, जिनको हम पूरा सेंटर में रखेंगे। सेंटर निकाल के आप सेंटर निकाल भी सकते हैं, अगर सेंटर नहीं पता चल रहा है आपको तो सेंटर निकाल भी सकते हैं। और हमें दो लाइन सेंटर में खींचनी है, तो जल्दी जल्दी से हम सेंटर में लाइन खींच देते हैं। सबसे पहले हमें खींचनी है एक लेफ़्ट साइड लाइन और एक एक खींचनी है उसके parallel right side, same lines खींचनी है। तो आप भी ऐसे ही करना जैसे मैं कर रहा हूँ, जैसे मैं बना रहा हूँ, तो आपका भी अच्छा बनेगा। तो कोशिश कीजिए आप भी बना सकें। Running track का ऑलरेडी पहले का वीडियो बना पड़ा है मेरे चैनल पर, आप वो भी देख सकते हैं। आपको इसमें पता नहीं चल रहा है तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, लेकिन उससे अच्छा जे हो जे वीडियो होने वाला है, मुझे ऐसी उम्मीद है। तो चलिए राइट साइड भी मैंने लाइन खींच दी है एक, और अभी मुझे कितनी लाइन खींचनी है, एट लाइंस खींचनी है। उसके अलावा उसके साथ नाइन नाइन होनी चाहिए। नाइन लाइंस खींचनी है हमें, लेफ़्ट भी और राइट भी। राइट की तो हो चुकी है, अभी लेफ़्ट की कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर ले। तो वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है गाइस, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो चलिए हमारी लाइन सभी कंप्लीट हो चुकी हैं और अभी हम क्या कर लेते हैं, इसका सेंटर निकाल लेते हैं। अभी कंपास लेके हमें इन इनको लाइन को जोड़ना है, तो इन, इसको गुला गोल आकार में जोड़ना है इसको, तो इसलिए हम कंपास का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस कंपास को पूरा सेंटर में रख के हमें दोनों लाइंस जो हैं, फर्स्ट लाइंस जो हैं इसकी सेंटर की फर्स्ट लाइंस जो सेंटर से शुरू हो रही हैं, तो उनको हमें जोड़ लेना है सबसे पहले। और उसी तरीके से हमें सभी लाइंस को जोड़ना है, लेफ़्ट वाली को राइट के साथ जोड़ना है। और इस तरीके से जैसे जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ तो इसी तरीके से जोड़ना है। देखिए उबला वाला जो है वो कंप्लीट हो चुका है, अभी नीचे वाला कंप्लीट करने के लिए रह गया, तो इसको भी जल्दी से कर लेते हैं। तो देखिए इसी तरीके से हमें जोड़ना है इसको, लेफ़्ट वाली को राइट राइट के साथ जोड़ना है हमें। कंपास को पूरा सेंटर में रख के हमें पेंसिल को राइट साइड वाली लाइन पर रखना है और उस घुमा लेना है लेफ़्ट वाली की ओर। तो इसी तरीके से आप भी बना लें।
तो अभी बन के तैयार हो चुका है। कमेंट करिए कैसा है, अच्छा बना है जहाँ ऐसे ही मैंने बहुत जल्दी की है इसमें। तो देख सकते हैं आप किस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। आप भी इसी तरीके से बनाएं और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गाइस कमेंट में बता देना नेक्स्ट वीडियो में आप क्या देखना चाहते हो, जल्दी से कमेंट करना। Bye bye.